नमस्कार, स्वागत है फिर से आपका Savindra Singh सीरीज में। और Savindra Singh के बारे में आप सबसे पहले तो जानते ही जानते हैं, बताने की ज़रूरत है तो बता देता हूं मैं, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो इस प्लेटफॉर्म पे पीसीएस और आईएएस के लिए लगे हुए हैं। लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि जो आईएएस का स्टैंडर्ड है वो तो आप जानते हैं अच्छी तरह से, जो पीसीएस का स्टैंडर्ड है वो भी आईएएस का कॉपी होता जा रहा है। इसलिए सबसे पहले अब मैं बता दूं, जो क्लासेस हो रही हैं ये सब कॉन्सेप्ट लेवल पे हम चलाने की कोशिश कर रहे हैं, और बेहतर होगा कि आप भी इस चीज़ को समझ जाएं, क्योंकि अब जो क्वेश्चंस हैं वो बहुत वन लाइनर क्वेश्चंस नहीं होंगे। इसलिए आपको कुछ रिपीटेड बुक जरूर पढ़ लेना चाहिए, जिसमें physical geography, वर्ल्ड फिजिकल जिसको हम कहते हैं, उसमें Savindra Singh बहुत ही अच्छा बुक है, उसको समझ, पढ़ना पड़ेगा। लेकिन मैं ये भी बता दूं कि अगर कोई फ्रेशर Savindra Singh बुक पढ़ना शुरू करेंगे, जिनका ज्योग्राफी बैकग्राउंड पहले से नहीं है, वो पढ़ना अगर शुरू करेंगे तो हो सकता है थोड़ा कंफ्यूज हो जाए और उनको पता चले कि भाई इसमें क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। तो सबसे पहले याद रखिएगा, कोई भी हमारा अगर आप क्लास देख रहे हैं, जैसे ये जो तीसरा क्लास है आज, उससे पहले मैं चाहूँगा कि आप पहली क्लास को वॉच करें। पहली क्लास से अगर दूसरी क्लास पे आए, तीसरी क्लास पे आए, तो इस सिस्टमेटिक आपका डेवलपमेंट्स हो जाएगा और आपको ये भी पता चल जाएगा कि हमें क्या चीज़ पढ़ना है, क्या चीज़ नहीं पढ़ना है Savindra Singh में। क्यों? क्योंकि ये जो क्लासेस चल रही हैं वो मैं ऑप्शनल की क्लासेस नहीं चला रहा हूँ, क्योंकि ऑप्शनल का मतलब होता है कि ज्योग्राफी को आपने एज ए सब्जेक्ट के रूप में अपने आईएएस वाले पेपर में शामिल किया हुआ है, एक ऑप्शन आपने रखा हुआ है। यूपी पीसीएस में अब ये सब्जेक्ट नहीं रहा, यानी ऑप्शनल नहीं रहा, उसके जगह पे यूपी का खास ज्योग्राफी, हिस्ट्री, इकोनॉमी या फिर साइंस ये रखा गया है, यानी उसका रीजनल रखा गया है। इसलिए याद रखिएगा, जो आईएएस दे रहे हैं वो लोग ऑप्शनल के लिए इसको पढ़ सकते हैं, अन्यथा आपको जीएस के लिए भी उतनी ही मेहनत करनी पड़ेगी जितनी ऑप्शनल वाले करते हैं, क्योंकि लेवल वही होता है। तो याद रखिए, आज का जो क्लासेस है, यह क्लासेस हमारा चल रहा है ये Savindra Singh सीरीज को लेकर, और आज का जो टॉपिक है ये है कॉन्टिनेंट्स एंड ओशियन। याद रखिएगा, developments of continent and ocean. इसका मतलब क्या होता है, सबसे पहले इसको समझिए। जैसे मैं अगर आपसे क्वेश्चन करूं कि भाई पृथ्वी पे कितने महाद्वीप हैं, तो आप कहेंगे सर सात, कहेंगे ना। आप कहेंगे सर एशिया है, अफ्रीका है, North America, South America, Europe है, अंटार्कटिका है, ऑस्ट्रेलिया है, ये सेवन कॉन्टिनेंट है। और आप कहेंगे चार महासागर भी हैं, ओशियन भी चार हैं, और यूं कहिए तो पांच हैं। जैसे पैसिफिक सबसे बड़ा है, अटलांटिक, इंडियन ओशियन यानी हिंद महासागर, आर्कटिक और साउथ सी, इसको कह सकते हैं अंटार्कटिका ओशियन। तो ये पांच जो महासागर हैं, तो अगर मैं आपसे क्वेश्चन करूं कि क्या ये बताइए आप मुझे कि ये जो महाद्वीप है या महासागर है, जब पृथ्वी का विकास हुआ होगा तो क्या ये रहे होंगे?
कॉमन सी बात है कि अगर मैं आपसे क्वेश्चन करूं कि पृथ्वी जब बनी, तो ये चीज़ मैं आपको बता चुका हूं कि पृथ्वी अगर बनी है तो ये सन्स का ही पार्ट है, यानी तारों के टूटने से ही पृथ्वी बनी है और धीरे धीरे ठंडी हुई है। ये तो आप जानते हैं ना, that is the cooling process हुआ है और कूलिंग प्रोसेस के बाद ही चाहे समुद्र बना होगा या फिर महाद्वीप का निर्माण हुआ होगा। तो आप जानना तो जरूर चाहेंगे ना कि भाई कॉन्टिनेंट्स का डेवलपमेंट्स कैसे हो गया। अब कॉन्टिनेंट्स का अगर डेवलपमेंट्स हुआ तो आप कहेंगे कॉन्टिनेंट्स यानी महाद्वीप पे बहुत सारी चीज़ें हैं। जैसे अगर मैं आपसे कहूँ कि पर्वत का निर्माण हो गया है, पर्वत आप देखते हैं, माउंटेन देखते हैं, माउंटेन सिस्टम का कैसे निर्माण हो गया। जैसे हिमालय आप देख रहे हैं पूरब से पश्चिम में एकदम 2400 किलोमीटर में फैला हुआ है। फिर एंडीज पर्वत आप देखेंगे, विश्व का सबसे लंबा माउंटेन उत्तर से दक्षिण फैला हुआ है साउथ अमेरिका में। उसी तरह से रॉकी माउंटेन देखेंगे, नॉर्थ अमेरिका के बिल्कुल पश्चिम में पैरेलल ऊपर से नीचे तक फैला हुआ है। इस तरह से अगर मैं आपसे कहूं कि भाई कॉन्टिनेंट्स अगर बने हैं तो ये पर्वत कैसे बन गया, हर जगह मैदान ही क्यों नहीं रहे, तो ये सब की व्याख्या अगर मैं आपसे कहूं कौन करेगा, आपको करना पड़ेगा। तो अगर भूगोल में आप बहुत सारी चीज़ों को जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं कि भाई महाद्वीप पहले क्या ऐसे ही थे, पहले तो पृथ्वी बहुत गर्म रही होगी जब सन से निकल के आई होगी, धीरे धीरे ठंडी हुई होगी, तो महाद्वीप बने कैसे भाई, कैसे बने महाद्वीप, महासागर का निर्माण कैसे हुआ, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको कॉन्सेप्ट लेवल पे समझना चाहिए। सबसे पहले मैं आप लोगों का क्वेश्चंस ले लूँ, क्या क्या कह रहे हैं। एस एस के डी एस, हाँ मैं जान रहा हूँ आपको, आपने पढ़ा है मुझसे। Raut, nice sir, your way of teaching is marvellous. हाँ thank you very much. Janaya Raut seven, Neha Bhatt good morning, good morning, good morning. तो विवेकानंद कुमार, तो अगर मैं आपसे कहूँ कि ये सारी चीज़ें, अगर मैं आपसे कहूँ कि ठीक है, अगर मैं आपसे कहूँ कि ये सिस्टमेटिक जो डेवलपमेंट्स हुआ है ये कैसे हुआ है, अगर मैं आपसे कहूँ कि भाई ये सिस्टमेटिक जो डेवलपमेंट्स हुआ ये कैसे हुआ, तो उसी से संबंधित आज हम पूरी चर्चा करेंगे। और ये बहुत ही बड़ा प्रश्न है। जैसे मैंने आपको कहा था कि जब कोई भी चीज़, जैसे मानव का विकास पृथ्वी पे हुआ, तो उस समय तो ये सारी चीज़ें उनके लिए दैवीय प्रकोप के रूप में थी। अगर कोई ज्वालामुखी बन गया, विस्फोट हो रहा है, तो वो समझती थी कि देवी रुष्ट हो गई। या फिर अगर कोई समुद्र था तो समुद्र के पार कोई क्या है जानना बहुत मुश्किल था। तो ये सब काम बहुत बाद में जाके शुरू किया लोगों ने। पहले तो दिमाग ही नहीं लगाते थे कि भाई क्या करें इन सब चीज़ों को जान के, अपना काम करते हैं, शिकार खेलते हैं या फिर एग्रीकल्चर करते हैं। बहुत बाद में जाकर लोगों का जिज्ञासा बढ़ने लगा कि क्या ऐसी चीज़ें हो सकती हैं। अब ये जिज्ञासा क्यों बढ़ी तो मैं आपको बता रहा हूँ।
1498 में, 1498 के करीब या 15वीं शताब्दी के सबसे लास्ट में आप देखिएगा जो डिस्कवरी शुरू हुआ था उसमें नए नए महाद्वीप खोजे जा रहे थे। लोग पहले क्या समझते थे, अगर कोई इंडिया में रह रहा है तो वो समझता था कि इंडिया है बस, इसके अलावा तो दुनिया ही नहीं है, ठीक है। जहां स्थल जुड़े हुए हैं लोग समझते थे कि यही हमारा देश है। लेकिन अगर समुद्र आ जाता था, जैसे आप मान लीजिए चलते चलते गोवा पहुंच गए, चलते चलते आप चेन्नई पहुंच गए, तो चेन्नई के बाद आपको समुद्र दिखता, आगे तो पूरा समुद्र है भाई, अब लगता है दुनिया यहीं तक है, समाप्त हो गई। यानी समुद्र के पार भी कुछ हो सकता है, इसके बारे में लोग नहीं सोचते थे। तो जैसे आप देखेंगे बहुत सारे यात्री थे, जैसे मार्को पोलो थे या फिर वास्को डी गामा थे, या आप देखेंगे कि कोलंबस थे। ये सब क्या थे? ये सब एक जिज्ञासु व्यक्ति थे जो यात्रा करते थे और समुद्र को भी पार कर करके एक नए नए महाद्वीपों को खोज रहे थे। तो जब ये एक्सपेडिशन शुरू हुआ, डिस्कवरी शुरू हुआ, तो लोगों ने कहा कि नहीं, इंडिया के अलावा उत्तर अमेरिका भी है, दक्षिण अमेरिका भी है, अफ्रीका भी है, ऑस्ट्रेलिया भी है। तो ये सब चीज़ों को खोजा जा रहा था। अब खोजने का मतलब ये नहीं था कि जहां नॉर्थ अमेरिका में कोई नहीं रहता था, उत्तर अमेरिका में भी लोग रहते थे, लेकिन खोजने का मतलब था कि लोग जान गए कि पृथ्वी पे और भी जगह हैं जहां लोग रहते हैं। तो डिस्कवरी का मतलब होता है कि अगर भारत को खोजा वास्को डी गामा ने, तो इसका मतलब ये नहीं था कि वास्को इंडिया में पहले से कोई नहीं था, खोजा उसके बाद ये जमीन देखी और फिर आके बस गए, ऐसा नहीं था। पहले से भी लोग रहते थे। जैसे अगर मैं कहूँ नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को आप देखेंगे तो आप क्या सोचेंगे, ये बिल्कुल अलग है, ये बिल्कुल अलग है। अब अगर मैं कहूँ कि अलग है तो ये अलग पहले ही से था या अब हो गया है, ये भी तो सोचना होगा ना। अगर ऑस्ट्रेलिया है तो पहले था, अगर ऑस्ट्रेलिया को बसाया गया इसका मतलब अगर बहुत सारे ब्रिटिश जाके वहां बस गए, इसका मतलब ये था कि वहां पहले से भी कुछ लोग रह रहे थे, जैसे आदि मानव वहां थे पहले से, एबॉर्जिन्स वहां थे पहले से। तो ये मैं आपको कह रहा हूं, समझ रहे हैं ना। तो ये सारी चीजें कॉन्सेप्ट के रूप में आपको जाननी पड़ेगी। अब सवाल ये उठता है कि अगर कॉन्टिनेंट्स का डेवलपमेंट्स हुआ तो कैसे हुआ। अगर मैं आपसे क्वेश्चन करूं कि आप मुझे बताइए कॉन्टिनेंट्स का निर्माण कैसे हुआ, ओशियन का निर्माण कैसे हुआ, तो आप कुछ चीजों को सोचने के लिए विवश हो जाएंगे। कैसे सोचने के लिए विवश हो जाएंगे तो जरा देखिए, मैं आपको बताता हूं। जैसे कॉन्टिनेंट्स और ओशियन, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि Bihar PCS अगर किसी को भी देना है या कोई भी पीसीएस आपको देना है तो याद रखिएगा दशहरा का जो सेल चल रहा है उसमें आप लाभ उठा सकते हैं और मेरा कोड लगाइएगा सीके लाइव, तो उस पर भरपूर डिस्काउंट आपको दशहरा के सेल में मिल जाएगा। और ये जो है ऑफर आपको सिर्फ और सिर्फ 25 अक्टूबर तक ही वैलिड है, तो याद रखिएगा 25 अक्टूबर को वैलिड है। 25 अक्टूबर से पहले अगर आप ले सकते हैं तो आप हमारे नए बैच में भी आ सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं, 8 बजे वाले बैच में भी, शाम के 6 बजे वाले बैच में भी। तो दो बैच चलते हैं, आप नए नए बैच में ज्वाइन कर सकते हैं। आइए कुछ चीजों को सबसे पहले समझना है, the development of continent and the ocean. अब देखिए, सबसे पहले कुछ चीजें आपको अजीब सी लगेंगी। क्या लगेंगी? जैसे अगर मैं इस पृथ्वी की बात करूं तो पृथ्वी के उत्तर में आप देखेंगे, यानी इक्वेटर है ना बीच में, विषुवत रेखा, जिसको हम क्या कहते हैं, जीरो डिग्री कहते हैं ना, यहाँ पे हम इसको क्या कहते हैं, दिस इज जीरो डिग्री। अब देखेंगे इक्वेटर के नॉर्थ में मैक्सिमम कॉन्टिनेंट है। अगर मैं आपसे कहूं कि ये जो इक्वेटर है इसके नॉर्थ में, कॉन्टिनेंट्स का मतलब महाद्वीप है, स्थलीय भाग। तो स्थलीय भाग अगर मैं आपसे क्वेश्चन करूं कि भाई नॉर्थ हेमिस्फीयर में ज़्यादा है या साउथ हेमिस्फीयर में ज़्यादा है, तो आप कहेंगे सर ये तो नॉर्थ हेमिस्फीयर में ज़्यादा है, ये नॉर्थ हेमिस्फीयर में ज़्यादा है। दूसरा, अगर आप कहेंगे कि साउथ हेमिस्फीयर क्या जलीय भाग है, तो साउथ हेमिस्फीयर में बहुत कम पार्ट्स है, बहुत कम पार्ट्स क्या हैं, स्थल के पार्ट्स हैं। और यूं कहिए कि 75% जो क्षेत्र है, ये 75% अगर मैं आपसे बात करूं तो इधर है, और 25% अगर लैंड एरिया कहेंगे तो इधर है। ऐसा क्यों हो गया? तो ये जानने के लिए विवश करता है। दूसरा, आप देखेंगे कि अगर ग्लोब में, अगर मैं आपसे कहूं ग्लोब में अगर आप देखेंगे जितने भी कॉन्टिनेंट्स हैं, सपोज कीजिए कुछ चीजों को मैं आपको विवश करता हूं कि सोचने के लिए, और ये Savindra Singh ने भी आपको दिया है। जैसे कॉन्टिनेंट्स हैं, अगर मैं आपसे कहूं कॉन्टिनेंट्स हैं तो कॉन्टिनेंट्स का मतलब महाद्वीप हो गया। महाद्वीप के जस्ट पीछे देखेंगे, पीछे का मतलब होता है एंटीपोडल पोजीशन। जैसे मैं कहूं कि ये पृथ्वी है तो पृथ्वी क्या है, थ्री डी है। थ्री डी का मतलब एस्फेरिकल है, यानी सामने से इसके पूरे पार्ट्स को देखना बहुत मुश्किल है, यानी पीछे के पार्ट को देखना मुश्किल है, इसी को तो थ्री डी कहते हैं। अब अगर मैं आपसे कहूं कि ये जो ग्लोब है, इस ग्लोब में अगर मैं एक छेद कर दूं और जस्ट पीछे निकालूं, उस सरिया को घुसेड़ दूं और जस्ट पीछे अगर वो निकले, तो that is the antipodal position. Antipodal position का मतलब जस्ट पीछे वाला पार्ट, लेकिन कंडीशन ये होता है कि आप सेंटर से होकर पास करा रहे हैं सरिये को, यानी अगर आप यहां अगर छेद कर रहे हैं तो सेंटर, पृथ्वी के सेंटर को क्रॉस करना चाहिए। ऐसा नहीं कि ये सरिया ऊपर से ऊपर निकाल दिया, उस पार निकाल दिया। तो एंटीपोडल का मतलब होता है कि पृथ्वी स्फेरिकल है, इसके जस्ट पीछे क्या है। तो देखा गया क्या कि जब पृथ्वी का पूरा मुआयना किया गया, क्योंकि पंद्रहवीं, सोलहवीं, सत्रहवीं शताब्दी तक, अठारहवीं शताब्दी तक आते आते बहुत सारी चीजों का ज्ञान हो चुका था। गैलीलियो ने टेलीस्कोप का आविष्कार भी कर दिया था, बहुत सारे स्कॉलर पैदा हो गए थे, धीरे धीरे नॉलेज हमारी बढ़ रही थी। तो लोगों ने कहा कि नहीं, अब तो जानना पड़ेगा ही कि महाद्वीप कैसे बने, क्योंकि पृथ्वी ऐसे तो रही नहीं होगी, क्योंकि प्रकृति का नियम है वो बदलाव करती है। आज भी आप देख रहे हैं कि पृथ्वी में छन छन बदलाव हो रहा है, कहीं भूकंप आ रहे हैं, कॉलेज ज्वालामुखी बन रहा है, कहीं नई संरचनाएं बन जाती हैं, कहीं मैदान बन जाता है, कहीं नए द्वीप बन जाते हैं। तो ये स्ट्रक्चर्स ऐसा नहीं है कि पहले जो था वही अभी बना हुआ है, ये चेंज हुआ है। तो अब जरा सोच के देखिए ना कि अगर पृथ्वी पहले बनी तो ये समुद्र तो रहे नहीं होंगे, धीरे धीरे।
सॉरी, थोड़ा कोल्ड हो रहा है इसलिए माफी चाहूंगा। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि ये जितने भी कॉन्टिनेंट्स बने हैं उसमें थोड़ा सा आप देखेंगे कि कॉन्टिनेंट के जस्ट पीछे आप देखेंगे, जस्ट पीछे आप देखेंगे तो ओशियन है। ये भी एक बहुत बड़ा सोचने का इशू है। कॉन्टिनेंट के जस्ट पीछे का मतलब कॉन्टिनेंट्स के जस्ट पीछे वाला पार्ट अगर आप देखेंगे, जैसे अगर मैं कहूं कि ये इंडिया है, इंडिया के जस्ट पीछे वाला पार्ट देखेंगे ये समुद्र होगा जो एंटीपोडल पोजीशंस पे होगा, या इंडिया जस्ट पीछे वाला पार्ट। उसी तरह से आप नॉर्थ अमेरिका के पीछे देखिए, साउथ अमेरिका के पीछे देखिए, यूरेशिया के पीछे देखिए, या फिर किसी भी के पीछे देखेंगे तो आप देखेंगे ये एंटीपोडल पोजीशन पे वाटर है। यानी पृथ्वी में जो महाद्वीप है उसके पीछे वाटर है। सिर्फ एक्सेप्शन है तो कितना परसेंट है, 1.4% एक्सेप्शन है जिसमें कॉन्टिनेंट्स के पीछे ओशियन नहीं है, याद रखिएगा। और आप जानते हैं कि हमारा जो कॉन्टिनेंट्स है इसका पार्ट्स कितना है, ये आप जानते हैं ना, कॉन्टिनेंट्स का मतलब क्या है, महाद्वीप। इसका पार्ट अगर मैं आपसे कहूं 70.8% है, याद रखिएगा, जो एक्चुअल 71% लगभग कहते हैं। और ओश सॉरी ये मैंने उल्टा लिख दिया है, ये उल्टा लिख दिया है मैंने, है ना, ये ओशियन का पार्ट्स होगा। तो ये पार्ट्स है 21 पॉइंट्स, अगर मैं आपसे कहूं 29.2%, 29.2%। ये अगर मैं कहूं कॉन्टिनेंट्स कितना परसेंट है, 29.2%, और ओशियन कितना परसेंट है, तो ये 70.8%। ये एक्चुअल इमेज है जो सविंदर सिंह कहते हैं कि कॉन्टिनेंट 29.2% में है और ओशियन क्या है, ये है 70.8% में। देखिए अभी बहुत सारी चीजें बची हुई हैं, इसलिए आप लगातार बने रहिए, इसको समझते रहिए क्या चीज है ये समझने में आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, हाँ, लेकिन आपका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा डेवलप्ड हो जाएगा। तो अब अगर मैं कहूं कि कॉन्टिनेंट्स के पीछे अगर ओशियन है, अगर कॉन्टिनेंट के पीछे अगर मैं आपसे कहूं जस्ट पीछे इसका बैक अगर आप ले जाएं तो ये ओशियन आएगा। इसमें सिर्फ और सिर्फ एक्सेप्शन कितना परसेंट है, तो याद रखिएगा सिर्फ 1.4% एक्सेप्शन है, याद रखिएगा। और ये भी चीज अगर आपसे पूछा जाए कि जो एंटीपोडल पोजीशन है, जस्ट पीछे वाला पार्ट में कहां पे स्थल के जगह स्थल ही आता है। जैसे अगर मैं कहूं स्पेन के, स्पेन और पुर्तगाल, ये जो स्पेन और पुर्तगाल है, पुर्तगाल है, ये दो कंट्री है, लेकिन इसके पीछे अगर देखेंगे तो इसके पीछे न्यूजीलैंड आ जाता है, याद रखिएगा। यही सिर्फ एक एक्सेप्शन है, यानी जो 1.4% में है। बाकी हर जगह आप देखेंगे कॉन्टिनेंट्स के पीछे ओशियन आता है, कॉन्टिनेंट्स के पीछे ओशियन का पार्ट्स आता है।
लेकिन ये संभावना जरूर है कि समुद्र के पीछे कॉन्टिनेंट्स है, लेकिन समुद्र का एरिया बहुत बड़ा है, इसलिए कुछ जगह पे समुद्र के पीछे कॉन्टिनेंट्स भी, कुछ जगह समुद्र के पीछे समुद्र भी आ जाता है। अगर मैं कहूं कि ओशियन के पीछे अगर ओशियन है तो ये मैक्सिमम है, याद रखिएगा मैक्सिमम। ओशियन के पीछे अगर कॉन्टिनेंट है, ओशियन के पीछे अगर ओशियन है तो वो ओशियन के पीछे अगर ओशियन है तो याद रखिएगा ये ये कितना परसेंट है, तो 44% है सिर्फ, याद रखिएगा, जो मैक्सिमम नहीं मिनिमम है। अधिकतर केसेस में आप देखेंगे ओशियन के पीछे कॉन्टिनेंट आपको नजर आएगा, ओशियन के पीछे कॉन्टिनेंट नजर आएगा, कॉन्टिनेंट के पीछे ओशियन नजर आएगा। तो ये तो सबसे बड़ी बात है कि भाई हम इन सबको एक्सप्लेन कैसे करेंगे। तो ये सब वैज्ञानिकों के दिमाग में बैठता जा रहा था कि भाई ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों लगता है कि एंटीपोडल पोजीशंस पे ये सारी चीजें हैं। दूसरा, अगर हम पृथ्वी के कुछ स्ट्रक्चर्स को बात करें, जैसे अगर मान लीजिए ये आपका पूरा वर्ल्ड मैप है, तो आप कहेंगे ना सर कि ये सर देखिए एक चीज मुझे बताइए, यहां पे जरा आप देखिए, यहां पे थोड़ा आप नजर घुमाइए और यहां पे देखिए, ये आपको लगेगा महाद्वीप के इस पार्ट में, यहां यानी वेस्ट पार्ट में, यहां पे क्या है, एंडीज माउंटेन है। एंडीज माउंटेन ये विश्व का सबसे लंबा माउंटेन, ये यहां पे क्यों आ गया, इस मार्जिन पे क्यों हो गया? कॉन्टिनेंट्स के हर पश्चिमी मार्जिन पे आप देखेंगे, वेस्टर्न मार्जिन पे एक पर्वत बन गया है, रॉकी माउंटेन यहां बन गया है। आपको आश्चर्य होगा ना कि भाई ये पश्चिम में क्यों बन गया, यहां वेस्ट में क्यों बना है, ईस्ट में क्यों नहीं बना है। यानी ये एक्सप्लेनेशन, क्योंकि आप जानते हैं यहाँ पे रॉकी माउंटेन, यहाँ एंडीज, यहाँ पे अलास्का माउंटेन, ये सारे माउंटेन पश्चिम में बन गए हैं माउंटेन। तो आप क्या देख रहे हैं, आप क्या देख रहे हैं, कुछ माउंटेन हैं जो सिर्फ नॉर्थ और साउथ एक्सटेंडेड है और कुछ माउंटेन है जो ईस्ट वेस्ट एक्सटेंडेड है। जैसे यहां पे आप देखिए, ये कौन सा पार्ट है, दिस इज द हिमालय, आप देखेंगे ना आ, ये हिमालय है। तो कुछ माउंटेन आप देखेंगे जो ईस्ट टू वेस्ट बने हुए हैं और कुछ नॉर्थ टू साउथ बने हुए हैं। तो मैक्सिमम केसेस में आप देखेंगे कोई भी पर्वत है या तो नॉर्थ साउथ एक्सटेंडेड है, नहीं तो ईस्ट वेस्ट एक्सटेंडेड है। इसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। दूसरा, इस मैप में आपको कुछ जगह पे, जैसे आप देखेंगे साइबेरिया का पार्ट कहाँ है, यहाँ साइबेरिया का पार्ट्स है। कुछ आप देखेंगे जैसे अलास्का का पार्ट कहाँ है, यहाँ है। उसे कनाडा का पार्ट, ये नॉर्थ अमेरिका का पार्ट, ये सब एक ऐसा जगह पे है जो आर्कटिक क्षेत्र है। आर्कटिक का मतलब बर्फ से ढका हुआ क्षेत्र है और यहाँ पे कोयला मिल रहा है। तो कोयला किस चीज से बनता है, आप कहेंगे ना किस चीज से कोयला बनेगा, तो कोयला बनता है प्लांट से, और वो भी ऐसे प्लांट्स की प्लांट से नहीं बनेगा जो झाड़ी है, जो बहुत मुलायम लकड़ियां हैं। ये कोयला तभी बनता है जब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट जमीन के अंदर चला जाए, धस जाए।
तो जब वन फॉरेस्ट बहुत थे और ये दलदल में समाते जा रहे थे तो ये ट्रॉपिकल रीजन में रहा होगा, जो वर्तमान में शिफ्ट हो गया कहां पे, तो आर्कटिक रीजन में। तो वहां कोयले का पाया जाना इस बात का संदेह है, इस बात का संदेह है कि भाई वहां का क्लाइमेट चेंज कैसे हो गया, ऐसा तो हो नहीं सकता है। इसका मतलब लोगों ने कहा कि नहीं, पहले जैसा था ये कॉन्टिनेंट्स वैसा नहीं है, इसका रूप चेंज हुआ है। तो बहुत सारी चीजें हैं जो आपको सोचने के लिए विवश कर देंगी, याद रखिएगा। तो इस आधार पे आप अगर देखेंगे तो कॉन्टिनेंटल और ओशियनिक पार्ट्स को समझना थोड़ा सा इजी हो जाएगा। तो अब जरा मैं आपको बताना शुरू करता हूं। सबसे पहले इस चीज को समझ जाइए कि जब हम 19वीं शताब्दी में प्रवेश कर रहे थे, जैसे 1810, 1805, 1800 ये, तो ये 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 वो युग था जब लोगों ने इस चीजों को सोचना शुरू कर दिया था। तो लोगों ने जब ये सोचना शुरू कर दिया था तो मैंने आपको बताया था कि भाई जब सोलर सिस्टम को हम एक्सप्लेन कर रहे थे तो कांट की गैसियस हाइपोथेसिस आई थी, और उस आधार पे, और लोग उस समय इन लोगों को भगवान मानते थे। लोग कहते थे इमैनुअल कांट जो हैं ये सबसे अच्छे एक्सप्लेनर हैं। और वो कैसे कह रहे थे, तो कह रहे थे कि पृथ्वी अगर बनी है तो किससे बनी है, तो एक बहुत बड़े पार्ट्स जो नेबुला के रूप में था वो लगातार घूम रहा था और उसके सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण वो बहुत सारे पार्ट्स को बाहर निकाल दिया और धीरे धीरे सारे गोले जो थे ठंडे हो गए। तो सबसे पहला तो समझिए कि पृथ्वी अगर बनी है तो एक नेबुला से बनी या स्टार से बनी, कोई सन से बनी है, और सन से निकली है तो ठंडी हुई है। और आप जानते हैं कि शुरुआत के दौर में जब कॉन्टिनेंट्स और ओशियंस बन रहे थे उसमें मैक्सिमम लोग ये सोच रहे थे कि पृथ्वी अगर ठंडी होगी तो ऐसा तो हो ही जाएगा, कहीं उभड़ा हुआ पार्ट आ जाएगा, कहीं धसा हुआ पार्ट आ जाएगा, धसे हुए पार्ट में बाद में समुद्र बैठ गया और उभड़े हुए पार्ट्स में कॉन्टिनेंट्स बन गए। एक सिंपल सा थियरी था। तो शुरू में आप देखेंगे जैसे 1875 के पहले मैक्सिमम जितने भी लोगों ने मैक्सिमम जितने भी लोगों ने अपना एक्सप्लेनेशन किया कॉन्टिनेंट्स और ओशियंस को समझाने के संदर्भ में, तो उन सब का यही मत था कॉन्ट्रैक्शन थियरी। कॉन्ट्रैक्शन का क्या मतलब था कि कूलिंग प्रोसेस। अगर अगर मुझे बताइए, मान लीजिए मिट्टी का एक गोला है या कोई भी रॉक्स है, अगर बहुत तप्त है, वो ठंडा होगा तो क्या बिल्कुल एस्फेरिकल रहेगा या धीरे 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 उसका अनियमित आकार बन जाएगा? तो आप जरा सोच के देखिए, आपको लगेगा कोई भी चीज अगर ठंडी होती है तो कहीं उभड़ा हुआ क्षेत्र आ जाता है, कहीं धंसा हुआ क्षेत्र आ जाता है। तो संकुचन थियरी बहुत सारे लो, लोगों ने दिया, लेकिन 1875 के बाद ये चेंज हो गया। जैसे 20वीं शताब्दी आते आते लोगों का दिमाग बहुत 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 चेंज हो गया था।
यूं कहिए कि 19वीं शताब्दी के लास्ट लास्ट तक लोगों ने संकुचन संबंधी सिद्धांत को हटा दिया। हाँ कि नहीं? एकदम बकवास है। संकुचन नहीं हुआ है। अगर महाद्वीप बने हैं तो महाद्वीप अपने स्थान से स्थानांतरित हुए हैं, ये समझिए। इसका मतलब होता है कि कॉन्टिनेंट्स अगर बने थे तो कॉन्टिनेंट्स क्या हैं, एक दूसरे से अलग हुए हैं टूट के, और उसके बाद इसमें प्रवाह हो गया। ड्रिफ्टिंग का मतलब होता है सब एक दूसरे में पहले जुड़े हुए थे, धीरे धीरे सब अलग हुए और उनका एक दूसरे से प्रवाह हो गया। तो दो थियरियां हैं, याद रखिएगा, Savindra Singh में दो थियरियां हैं। बहुत सारे लोग हैं जो मुझे सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, तो यहां तक अगर आप लोग समझ रहे हैं जो मैं आपको कॉन्सेप्ट लगातार बता रहा हूं, तो आप समझते रहिएगा। लेकिन मुझे बता दीजिएगा कि सर आ, मैं समझ रहा हूं, यस सर, गुड गोइंग। इससे क्या होता है कि मैं जो समझा रहा हूं आप तक ये बातें अगर पहुंच रही हैं तो आपको, मुझे भी संतुष्टि मिलती है कि नहीं आप समझ रहे हैं इस चीजों को। अगर बेस से आपको सारी चीजों को समझना है तो आप इसी तरह से समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। तो यस और नो का जरूर आप जवाब दीजिएगा। अब अगर मैं आपसे कहूं कि ये जो थियरी है, दो तरह की थियरी आई, तो मैंने आपको कहा शुरू में क्या सब लोगों ने माना कि ये जो पृथ्वी है संकुचित हुई है और जो उभरा हुआ पार्ट था वो पर्वत बन गया या महाद्वीप बन गया, और ये जो धसा हुआ पार्ट्स है ये क्या बन गया, तो ये बन गया ओशियन बन गया और उसी में पानी लबालब भर गया। तो अगर मैं आपसे कहूं कि क्या अगर सिंपल सा आप ये कह देंगे तो क्या आपका क्रिटिसिज्म नहीं होगा? आप आलोचना के शिकार हो जाएंगे, पूरे विश्व में आपकी क्या हो जाएगी, आपकी नाम हंसी हो जाएगी। आप धीरे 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 गायब हो जाएंगे ज्योग्राफर्स से। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे साइंटिफिक डेवलपमेंट्स होगा आपकी थियरी को नकार दिया जाएगा, कहेंगे क्या ही बोल रहा है या कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो दो तरह की थियरी बहुत ये हुई, ठीक है। हाँ, सोहन चौहान कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट, मैं आऊंगा कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी पे आऊंगा, सब चीज पे आऊंगा, हम्म, ठीक है। तो अब अगर मैं आपसे ये कह रहा हूं कि ठीक है ये सारी चीजें अगर हो रही हैं तो दो थियरी पे हम बेस्ट करते हैं अपने आप को। तो थियरी जो है कॉन्टिनेंट से संबंधित, जरा समझिए। अब यहां पे आपको क्या करना है, थोड़ा सा लिखने लिखना शुरू करना है। इसमें मैं आपको बताता हूं थियरी हाइपोथेसिस दोनों में अंतर। तो ये मैं पहले भी बता चुका हूं। हाइपोथेसिस का मतलब होता है आपकी कल्पना है ये। थियरी का मतलब है अगर हाइपोथेसिस आपकी आगे बढ़ गई और विश्व में उसको मान्यता मिल गया तो थियरी बन जाती है। मैक्सिमम लोगों ने आपके थियरी को पढ़ना शुरू किया और, और उस पर थोड़ा बहुत रिसर्च भी हो रहा है कहीं कहीं, और लोग उसको मान भी रहे हैं, उस पर थीसिस भी आ रही है, उस पर आर्टिकल्स भी आ रहा है, तो आप थियरी के रूप में आगे बढ़ गए हैं। और अगर थियरी एक समीकरण बन जाए, दैट इज द समीकरण is equal to M C square, इसका मतलब परफेक्शंस आ गया। तो ये धीरे धीरे आपकी थियरी पे डिपेंड करता है कि कैसे होगा। तो याद रखिएगा, सबसे पहला अगर कोई थियरी है, हाइपोथेसिस है, तो याद रखिएगा दो तरह की हाइपोथेसिस होती है। पहला कि based on contraction. Based on contraction का मतलब अगर शुरुआती दौर में अगर मैं आपसे कहूं, शुरुआती दौर का मतलब था कि अगर मैं आपसे कहूं कि अठारह सौ अंठावन के पहले या फिर 1875 के पहले मैक्सिमम लोगों ने क्या किया था, संकुचन संबंधी सिद्धांत दिया था। यानी संकुचन का मतलब था पृथ्वी में कूलिंग प्रोसेस हुआ, और ज्यादा मत दिमाग लगाइए आप लोग, ये पर्वत बन गए या महाद्वीप वहां उभरे हुए पार्ट में बन गए जो शीतलन के क्रम में उभर गया और जो धस गया उसमें ओशियन आ गया। सिंपल सा कॉन्सेप्ट इनका था, जिसमें महत्वपूर्ण जो विद्वान थे वो कौन-कौन थे वो मैं आपको बता देता हूं। सोलास महोदय, याद रखिएगा, सबसे पहले इन्होंने कॉन्टिनेंट्स और इसको समझाने का कार्य भी किया था। केल्विन, याद रखिएगा, केल्विन का तो टेम्परेचर से बहुत ज्यादा अच्छा रिलेशन है, तो ये क्यों नहीं देंगे संकुचन से संबंधित सिद्धांत। उसके बाद याद रखिएगा एक लोथियन ग्रीन है, उसको याद रखिएगा, और लैपवर्थ एवं लव है। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि क्या जीएस पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इन सारे चीजों को पढ़ना जरूरी है, सोलास ने क्या कहा या फिर केल्विन ने क्या कहा, लैपवर्थ लव ने क्या कहा, लोथियन ग्रीन ने क्या कहा, तो बिल्कुल ही नहीं। मैं कॉन्सेप्ट बताने के लिए आपको बता रहा हूं कि अगर आपको पढ़ना है तो कॉन्ट्रैक्शन से संबंधित सिद्धांतों पे या थियरी पे आपको कुछ भी नहीं काम करना है, इसलिए इस पेज को स्किप कर दीजिए, क्योंकि ये पीसीएस में नहीं पूछा जाएगा और नहीं रिलेवेंट है, नहीं इसको अभी वर्तमान में इनको मान्यता मिला हुआ है। चूंकि ज्योग्राफी में एकेडमिक लिखना है तो आपको बहुत सारी चीजों को बताना पड़ेगा, क्योंकि ऑप्शनल में जब मेंस लिखते हैं तो इन सब चीजों के बारे में कभी-कभी आप चर्चा कर सकते हैं, इसलिए इस किताब में इस चीजों को स्किप करना। थोड़ा बहुत अगर आपको जानकारी दी जाएगी तो किसके बारे में दी जाएगी, तो याद रखिएगा ये सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रैक्शन थियरी में लोथियन ग्रीन की टेट्राहेड्रल हाइपोथेसिस है, मैं आगे आपको बताऊंगा अभी। तो ये याद रखिएगा कॉन्ट्रैक्शन से संबंधित या कूलिंग प्रोसेस से संबंधित, इसको आप कूलिंग प्रोसेस लिख सकते हैं, कूलिंग प्रोसेस याद रखिएगा। तो याद रखिएगा कूलिंग प्रोसेस से संबंधित अगर कोई सिद्धांत दिया गया, इसका मतलब क्या था, ये सिर्फ कॉन्ट्रैक्शन से था जिसका वर्तमान युग में कोई मान्यता नहीं है, इसलिए आपको जीएस पॉइंट ऑफ व्यू से इसको पढ़ना नहीं है। याद रखिएगा ये जितने भी हैं आप इसको जरूर राइट डाउन कीजिए। किस रूप में राइट डाउन कीजिए, थियरी या hypothesis related to developments of continent and the ocean. तो इससे संबंधित जो कॉन्ट्रैक्शन थियरी है ये है, याद रखिएगा। उसके बाद याद रखिएगा एक जो थियरी बेस्ट है वो ड्रिफ्ट रिलेटेड है। ड्रिफ्ट का क्या मतलब होता है, प्रवाह। जैसे कॉन्टिनेंट्स अगर आज यहां है, मान लीजिए साउथ पोल पे कोई कॉन्टिनेंट्स है, अंटार्कटिका है, तो वो क्या कर रहा है, लगातार ड्रिफ्ट हो रहा है। ड्रिफ्ट का मतलब होता है कि वो अपनी जगह से हट गया है, यानी आज अगर वहां है तो वो सही जगह पे नहीं है, वो शिफ्ट हो रहा है। जैसे आज इंडिया की स्थिति पृथ्वी में जहां पे है, इक्वेटर से 8 डिग्री 4 मिनट उत्तर में है, तो कल होके ये हो सकता है 10 डिग्री 4 मिनट उत्तर चला जाए।
यानी ये ड्रिफ्ट हो रहा है। तो ड्रिफ्ट से संबंधित थियरी को वर्तमान युग में ज्यादा मान्यता मिला हुआ है। जैसे आपने वैगनर की कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी सुनी होगी, प्लेट टेक्टोनिक थियरी सुनी होगी, या फिर आपने सी फ्लोर स्प्रेडिंग सागर नितल सिद्धांत सुना होगा, या आर्थर होम्स की एक कन्वेक्शनल करंट थियरी सुनी होगी। ये सब था जो ड्रिफ्ट रिलेटेड थियरी थी जिसको वर्तमान में सबसे ज्यादा मान्यता मिली हुई है। तो याद रखिएगा ये वाला चीज है मोस्ट रेलिवेंट है और आपके लिए क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट को हम पढ़ेंगे, लेकिन इसमें एक इंपॉर्टेंट कौन है, लोथियन ग्रीन, उसको भी थोड़ा बहुत आपको हम बताने की कोशिश करेंगे ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट है वो गड़बड़ ना हो और आप आगे चलते रहें, आपका इंटरेस्ट डेवलप्ड होता रहे। याद रखिएगा। तो ये सारी चीजें मैं इसलिए आपको बता रहा हूं ताकि आपका कॉन्सेप्ट सविंदर सिंह में डेविएट ना हो, क्योंकि बहुत सारे जीएस वाले लोग, आईएएस वाले लोग इसको पढ़ते हैं और इसलिए भी पढ़ते हैं क्योंकि उनका कॉन्सेप्ट बहुत बेहतर हो जाए। तो याद रखिएगा लोथियन ग्रीन और इधर ये सारे इंपॉर्टेंट हैं जितने भी राइटर हैं। अब जितने भी ज्योग्राफर हैं, जैसे एंटोनियो स्नीडर, याद रखिएगा यहां पे एक क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूं कि इस चीज को जरूर याद रखिएगा कि अगर आपसे पूछा जाए कि भाई ठीक है, मैं कह रहा हूं कि ड्रिफ्ट से संबंधित, प्रवाह से संबंधित अगर कोई सिद्धांत दिया तो सबसे पहला प्रयास किसने किया था, तो याद रखिएगा एंटोनियो स्नाइडर, इसको जरूर याद रखिएगा। एंटोनियो स्नाइडर ने ड्रिफ्ट से संबंधित सबसे पहला जो एक्सप्लेनेशन किया था 1858 में, याद रखिएगा। तो फर्स्ट एक्सप्लेनेशन किसके द्वारा आया था, तो याद रखिएगा फर्स्ट एक्सप्लेनेशन जो आया था ये किसके द्वारा आया था, तो एंटोनियो स्नाइडर के द्वारा आया था 1858 में। और उसके बाद ही धीरे धीरे ये जो सिद्धांत था, थियरी था, वो ड्रिफ्ट में डेवलप्ड होने लगा। उसके बाद आप देखेंगे कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी आई थी आ, किसकी, तो ये अल्फ्रेड हाइपोथेसिस के रूप में आई थी, ये एफ बी टेलर का आया था। तो याद रखिएगा यहाँ पे एफ बी टेलर का भी नाम है ड्रिफ्ट में, और उसके बाद अल्फ्रेड वैगनर का नाम है, उसके बाद आर्थर होम्स का नाम है, हैरी हेस का नाम है, मॉर्गन टूजो विल्सन जो प्लेट टेक्टोनिक दिए थे उसका नाम है। तो यहां आप याद रखिएगा एंटोनियो स्नाइडर को फर्स्ट अगर एक्सप्लेन किसी ने किया प्रवाह के आधार पे तो इन्होंने किया था। अब इंपॉर्टेंट, इन सब में इंपॉर्टेंट कौन है जो आपको पढ़ना चाहिए, इन सब में याद रखिएगा इंपॉर्टेंट कौन सा है टॉपिक जो आपको पढ़ना चाहिए। आप कहेंगे ना कि सर इंपॉर्टेंट बताइए इसमें, तो याद रखिएगा इस टॉपिक में जो कॉन्टिनेंट्स एंड द ओशन है इसमें आपको डेविएट बिल्कुल नहीं होना है। तो सबसे पहले तो आप समझ गए कि कॉन्टिनेंट्स और ओशियंस को अगर डेवलपमेंट्स किया गया, अगर इसका विकास हुआ, तो इसके लिए दो थियरी और दो तरह के लोग थे। एक कह रहे थे जो शुरू में कह रहे थे, शुरू में कह रहे थे जैसे सोलास महोदय, कैल्विन महोदय, लोथियन ग्रीन महोदय, लफवर्थ लव महोदय, ये सब कूलिंग आधार पे कह रहे थे, कॉन्ट्रैक्शन के आधार पे कह रहे थे कि ठंडी हुई है और ओशियन बन गया है धंसे हुए पार्ट में, और उभरे हुए पार्ट में महाद्वीप बन गया है। लैपवर्थ लव कहते थे कि जहां उभरा हुआ पार्ट था उसको एंटीक्लाइन कह दिया, जो धसा हुआ पार्ट था सीन क्लाइन कह दिया, और एक दूसरे को इसी तरह से माथापच्ची लगा के कुछ ना कुछ लिख दिए। धीरे से नकार दिया गया इनको। क्यों? क्योंकि जब ड्रिफ्ट थियरी आई तो इन लोगों का कोई वैल्यू नहीं रह गया। उसमें एक चीज इंपॉर्टेंट है, तो एक चीज इंपॉर्टेंट उसका, यानी एक थियरी जो कॉन्ट्रैक्शन से मैं ले रहा हूं वो टेट्राहेड्रल हाइपोथेसिस था, जिसको लोथियन ग्रीन ने दिया था। अब मैं आपको बता देता हूं, ये जितने भी नाम हैं ये जरूर याद रखिएगा, क्योंकि थियरी किसने दिया था ये जरूर पूछा जाता है। तो याद रखिएगा, अगर मैं आपसे कह रहा हूं कि टेट्राहेड्रल हाइपोथेसिस किसने दिया था, तो लोथियन ग्रीन ने दिया था। तो याद रखिएगा, लोथियन ग्रीन कब दिया था? 1875 में दिया था। तो जो इंपॉर्टेंट चीज मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ वो ये सब थियरी है। टेट्राहेड्रल हाइपोथेसिस है, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हाइपोथेसिस है 1908 में जो दिया गया, इसको महाद्वीपीय विस्थापन परिकल्पना कहते हैं, जिसको हम एफबी टेलर के द्वारा मानते हैं, एफबी टेलर। तो याद रखिएगा, एफबी टेलर और अल्फ्रेड वैगनर ये दो व्यक्ति थे, तो दोनों के सिद्धांत में डिफरेंस क्या है? दोनों ने कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी दिया, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी दिया, लेकिन एक थियरी बन गया और एक हाइपोथेसिस। तो याद रखिएगा, जो एफबी टेलर द्वारा दिया गया था, याद रखिएगा इस चीज को, हाँ इस चीज को याद रखिएगा। क्या? तो जो जो याद रखिएगा, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी जो दिया गया था, ये जो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी वो दिया गया था अल्फ्रेड वैगनर, लेकिन ये हाइपोथेसिस बन के रह गया किनका? तो एफबी टेलर का। इन्होंने भी दिया था ड्रिफ्ट थियरी, लेकिन एक हाइपोथेसिस बन गया, एक थियरी बन गया। समझ रहे हैं ना इस चीज को? वन मिनट, <clears throat> यहां तक क्लियर है? यहां तक क्लियर है?
हम्म। समझ रहे हैं? तो हमें क्या-क्या करना है, तो याद रखिएगा ये जो तीन है, ये आप देख रहे हैं ना, जो तीन है, ये जो सिद्धांत है इसको करना है, जिसमें इंपॉर्टेंट हमने आपको बता दिया है, ये सारे मैं डिस्कस आपके साथ करूंगा। दूसरा एक और थियरी है जिसके बारे में कभी-कभी क्वेश्चंस आपसे पूछा जाता है, ये क्या है? Convectional current theory. Convectional current theory आपको जानना होगा कि ये किसने दिया था, तो याद रखिएगा ये होम्स ने दिया था, कन्वेक्शनल करंट थियरी। इन सब की चर्चा मैं आपके से करूंगा। उसके बाद सी फ्लोर स्प्रेडिंग, जिसको हम कहते हैं सागर नित्तल प्रसरण सिद्धांत, इसको हैरी हेस ने दिया था, इसको भी याद रखिएगा, ये बिल्कुल आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, याद रखिएगा, इससे आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा, रिलेटेड होता है। तो ये हैरी हेस महोदय द्वारा दिया गया था 1960 में। और छठा जो है ये है प्लेट टेक्टोनिक थियरी, याद रखिएगा 1966 में। अब अगर मैं आपसे कहूं कि इन सब में सबसे महत्वपूर्ण, जिससे मैक्सिमम क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, मैक्सिमम क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, वो कौन सी थियरी है? अगर मैं कहूं इन सब में सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा है, तो याद रखिएगा इसमें सबसे इंपॉर्टेंट प्लेट टेक्टोनिक थियरी है, जो सबसे लास्ट में मैं आऊंगा, क्योंकि आप सोचेंगे ना कि सर प्लेट टेक्टोनिक थियरी अभी तो आई 1966 के करीब आई, और अभी भी उसमें कुछ ना कुछ इंप्लीमेंटेशन होता जा रहा है, नए नए फॉल्ट्स खोजे जा रहे हैं और उसमें लिखा जा रहा है। तो इंप्लीमेंटेशंस का मतलब है अभी भी ये प्लेट टेक्टोनिक थियरी आगे बढ़ रही है, चल रही है, याद रखिएगा। ठीक है, हम्म। अब हम चलते हैं आगे। अब देखिए, सबसे पहले हमने अब बात किया एक एक करके, जैसे इसमें छह थियरी है, तो आज मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा इनमें से कौन-कौन सा थियरी, तो याद रखिएगा दो थियरी को एक्सप्लेन करूंगा, पहला और दूसरा को। उसके बाद नेक्स्ट क्लास में कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी जो अल्फ्रेड वेगनर की है, उसके बाद कन्वेक्शनल थियरी जो होम्स की है, सी फ्लोर स्प्रेडिंग, और फिर प्लेट टेक्टोनिक थियरी, ताकि आपका सारा सिस्टमेटिक डेवलपमेंट्स होता चला जाए और आप समझ जाएं। याद रखिएगा।
हमारा उद्देश्य आपको पूरा समझाने से संबंधित होता है, याद रखिएगा, यानी आप अपने मकसद में कामयाब हो जाएं, इससे मैक्सिमम रिलेटेड होता है, याद रखिएगा। तो आगे हम चलते हैं और देखते हैं कितने लोग हैं जो राइट डाउन कर रहे हैं, इस चीज़ को समझ रहे हैं, आगे बढ़ने के लिए देख रहे हैं उस चीज़ को। हाँ, तो आइए, हाँ, इस चीज़ को समझिए। तो आइए देखते हैं लोथियन ग्रीन की संकल्पना क्या है। लोथियन ग्रीन तो ये क्या है, ये इसको समझते हैं जरा, इस चीज को समझते हैं जरा, ये है क्या चीज। सबसे पहले देखिए इसको क्या चीज है। Tetrahedral hypothesis of Lothian Green. क्या हुआ, तो मैंने आपको कहा कि ये लोथियन ग्रीन जो थे, इन्होंने अगर दिया तो 1875 में दिया, तो ये तो आप याद रखिए। लेकिन ये बेस्ट है किस चीज पे, कॉन्ट्रैक्शन पे, याद रखिएगा, बेस्ट है किस चीज पे, कॉन्ट्रैक्शन। तो कॉन्ट्रैक्शंस का मतलब क्या था कि ये कूलिंग प्रोसेस पे बेस्ट है, कूलिंग प्रोसेस पे बेस्ट है। अब क्या कहते हैं जरा इसको देखिए, लोथियन ग्रीन महोदय क्या कहते हैं, कब ये घटना कब आई थी, तो 1875 में इन्होंने दिया था ये थियरी को, शायद ये 1875 में ही आई थी, देख लीजिए एक बार, हाँ 1875 में। अब देखिए हमारी जो पृथ्वी है, इनका कहना क्या था, हमारी जो पृथ्वी है ये क्या है, तो ये बिल्कुल एस्फेरिकल है, ये एस्फेरिकल है। इनका कहना था कि ये जो है ये एस्फेरिकल है, लेकिन इनका ये भी कहना था कि ये जो पृथ्वी है ये क्या है, तो ये एक टेट्राहेड्रल शेप में है। टेट्राहेड्रल का क्या मतलब होता है, ये शेप आप चतुष्फलक का शेप होता है। इसका कहना क्या था, जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि पृथ्वी है, ये कहां से निकली पृथ्वी, तो इस तरह से समझिए पृथ्वी निकली है सन से, ये तो ठीक है। तो अगर सन से निकली तो सबसे पहले ऐसा तो था नहीं कि ओशियन बना होगा, पहले तो ये पूरी एक सॉलिड पार्ट रही होगी, यानी रॉक्स रहे होंगे, पत्थर रहे होंगे। अगर ये ठंडा हुआ तो इसका सबसे पहले कौन सा पार्ट ठंडा होगा, तो बाहरी पार्ट ठंडा होगा, ये तो आप जानते हैं। अगर ये बाहरी पार्ट ठंडा हुआ, इसका मतलब क्या था कि अंदर वाले पार्ट्स को ठंडे होने में टाइम लगा। तो बाहर का जो क्रस्ट था ये ठंडा तो हो गया, लेकिन नीचे वाला जो पार्ट था, इसके अंदर का पार्ट जिसको हम कहते हैं मेंटल है या कोर है, वो धीरे धीरे ठंडा हो रहा था, समझ रहे हैं, वो धीरे धीरे ठंडा हो रहा था। लेकिन इनका कहना था कि कूलिंग प्रोसेस में दोनों में असमानता था, अंदर वाला पार्ट धीरे धीरे ठंडा हो रहा था और ठंडा होके एक तरह से ऐसे समझिए कि ये टेट्राहेड्रल शेप में कन्वर्ट हो गया। टेट्राहेड्रल शेप का मतलब ये इस आकार में कन्वर्ट हो गया, याद रखिएगा। तो ये मानते हैं कि जब ये पृथ्वी का डेवलपमेंट्स हो रहा था तो इस तरह के शेप में कन्वर्ट हो गया। जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि पृथ्वी को अगर तीन तरफ से अगर आप प्रेशर देने की कोशिश करेंगे तो वो एक पिरामिड का शेप ले लेगा। जैसे स्फेरिकल शेप, अगर मैं आपसे कहूं एक स्फेरिकल शेप कौन सा शेप होता है, जैसे मैं आपसे कहूं कि इसका जो जो स्फेरिकल शेप ये क्या होता है, तो स्फेरिकल शेप का मतलब है इसका जो सरफेस एरिया है कम होगा, इसका वॉल्यूम ज्यादा होगा। लेकिन टेट्राहेड्रल शेप का क्या है, सरफेस एरिया बढ़ गया और इसका जो वॉल्यूम है वो कम हो गया। जैसे चारों तरफ से या तीन तरफ से इसको दबा दें, ये टेट्राहेड्रल का क्या मतलब है, चार तरफ, एक दो तीन और इसके जस्ट पीछे वाला पार्ट, समझ रहे हैं ना। तो अगर चार तरफ से अगर इसको प्रेस करेंगे तो ये टेट्राहेड्रल शेप में बन जाएगा। तो इसका मतलब है जो ऊपर वाला पार्ट था वो नीचे वाले जो पार्ट है, जब वो कूलिंग प्रोसेस हुआ, जो अंदर वाला पार्ट था जब कूलिंग प्रोसेस हुआ तो एक चिपक गया, उसी पे बैठ गया। इसका मतलब ये शेप कौन सा शेप में आ गया, ये इस शेप में आ गया। और उनका कहना था कि जो मार्जिनल एरिया है, ये वाला जो एरिया आप देख रहे हैं, ये वाला जो एरिया आप देख रहे हैं, ये वाला जो एरिया देख रहे हैं, ये वाला जो एरिया देख रहे हैं, ये जो मार्जिन है, जो नुकीला पार्ट आप देख रहे हैं, ये वाला जो नुकीला पार्ट है, इस पे हमारे कॉन्टिनेंट्स का डेवलपमेंट हो गया, याद रखिएगा। <coughs> ये कहते हैं। और जो ये वाला पार्ट्स है, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, ये धसा हुआ पार्ट है, इसमें महासागर बन गए। तो ये इनका टेट्राहेड्रल हाइपोथेसिस ये कहता है कि जो सरफेस एरिया जो था, याद रखिएगा, हम्म तो ये ये जो एरिया था ये धीरे धीरे क्या हो गया, ये वाला एरिया समुद्र का एरिया बन गया। अब जरा इस चीज को समझिए क्या है। इनका कहना था कि ये जो नॉर्थ अमेरिका वाला क्षेत्र है या आप देखेंगे आर्कटिक रीजन वाला क्षेत्र है, वो यहां पे डेवलप्ड हुआ है, और ये वाला जो क्षेत्र आप देखेंगे यूरोप बन गया है। और यूरोप का मतलब ये यूरोप है, यानी ये जो नुकीला पार्ट है इस पे यूरोप है, और इस मार्जिन पे याद रखिएगा साइबेरिया का पार्ट, ये कनाडा का पार्ट, इधर नॉर्थ अमेरिका वाला पार्ट्स। तो इस तरह से यहाँ नॉर्थ में आर्कटिक एरिया का रीजन ज्यादा है, क्योंकि मैंने आपको कहा था कि अगर नॉर्थ हेमिस्फीयर या उत्तरी गोलार्ध में अगर जमीन बहुत ज्यादा है, और आप देखेंगे आर्कटिक सर्कल के पास बहुत ज्यादा देश है, जैसे रूस का साइबेरिया रीजन, उसके बाद आप देखेंगे यूरोप का क्षेत्र, उसके बाद नॉर्थ अमेरिका का कनाडा रीजन, ये सब मैक्सिमम रीजन क्या है, नॉर्थ अमेरिका के पास है। तो इनका कहना था कि जो ऊपर वाला ये ट्रायंगुलर शेप स्ट्रक्चर है ये नॉर्थ पोल की तरफ इशारा करता है, और ये बीच वाला जो क्षेत्र है इसमें पानी भरा हुआ है, और ये चारों तरफ से इसके क्या है, ओशियन है। तो ये आर्कटिक हो गया, और इसके चारों तरफ से क्या है, एक कॉन्टिनेंट्स का क्षेत्र डेवलप्ड हो गया। जैसे यूरोप, यहां पे आप देखेंगे तो रूस आ जाएगा, यहां पे देखेंगे साइबेरिया आ जाएगा, इधर आप देखेंगे कनाडा हो गया, और ये यहां से यहां तक ये मार्जिनल एरिया बीच में ओशियंस है।
उसी तरह से उनका कहना था कि एक तरफ अगर ये जो स्पेस आप देख रहे हैं उसमें इंडियन ओशियंस का फैलाव हो जाएगा और दूसरा एक तरफ अंटार्कटिक ओशियंस का फैलाव हो जाएगा, और ये आर्कटिक और इसके जस्ट पीछे वाला पार्ट, जैसे आप ये देख रहे हैं इसके जस्ट पीछे वाले पार्ट्स में पैसिफिक ओशियन आ जाएगा। तो ये टेट्राहेड्रल हाइपोथेसिस था जो संकुचन के आधार पर व्याख्या कर रहा था कि इस तरह से होना चाहिए, इस तरह से होना चाहिए। फिर वो पर्वत के बारे में कुछ बहुत खास व्याख्या नहीं कर पाते हैं और उनका ये कहना है कि जहां पे कोर एरिया है, यानी ये वाला एरिया जो आप देख रहे हैं, इस एरिया में कॉन्टिनेंट्स और पर्वत दोनों का ही निर्माण हो सकता है। ये वाला उभरा हुआ क्षेत्र और ये वाला पार्ट्स ओशियन का पार्ट होगा, किसी भी रूप में <coughs> ये ओशियन ही बनेगा, याद रखिएगा। इसके जस्ट पीछे वाला ओशियन होगा, जैसे आप देख रहे हैं आर्कटिक ओशियन, इंडियन ओशियन और अंटार्कटिक ओशियन। समझ रहे हैं ना इस चीज को, <coughs> समझ रहे हैं? तो ये जो पीछे टेट्राहेड्रल हाइपोथेसिस थी इसको भी सिरे से नकार दिया गया। इसलिए याद रखिएगा इससे क्वेश्चंस बहुत सीमित होते हैं, नहीं के बराबर हैं। अगर फिर भी आपको अगर पढ़ना है तो पढ़ सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा जरूरी नहीं है, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्शन बेस्ड थियरी है, इसको ज़्यादा एक्सेप्टेंस नहीं मिला हुआ है। 1875 में ये बना दिया गया था, उसके बाद कई सारे डेवलपमेंट्स हुए हैं और कई सारे डेवलपमेंट्स ने जब बाद के वैज्ञानिकों ने इस थियरी को देखा तो सिरे से नकार दिया और इसकी क्रिटिसिज्म इतनी हुई कि अब ये किताबों में भी आना नहीं चाहता है, जबरदस्ती लोगों ने इसको किताब में रखा हुआ है। तो याद रखिएगा, हाँ ठीक है। तो यहां तक आप समझ रहे हैं इस चीज को। तो क्या आपको पढ़ना है, क्या छोड़ना है, ये भी मैं आपको बताए चल रहा हूं। अगर किसी को शॉर्ट नोट्स लिखना होगा टेट्राहेड्रल हाइपोथेसिस पे, तो इस किताब की मदद से जो मैंने आपको बताया है उस हिसाब से आपको समझ बन जाएगी, आप उसको कर लीजिएगा। क्योंकि मैं तो पढ़ा दूंगा, लेकिन आपको भी कुछ पढ़ना पड़ेगा। कुछ पढ़ना का मतलब है कि थोड़ा सा सेल्फ स्टडी आप करेंगे तो फिर टॉपर लिस्ट में आपका नाम आ जाएगा। ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट के लिए आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, याद रखिएगा। ठीक है, अब आइए, अब अगर मैं आपसे कहूं इसके बाद कौन सा थियरी आया जिसके बारे में थोड़ा सा आपको सोचना चाहिए और ये थोड़ा सा थोड़ा सा आगे बढ़ा। अब हम आते हैं कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हाइपोथेसिस पे, थियरी पे नहीं, याद रखिएगा। हाइपोथेसिस का मतलब है जिसको ज्यादा वेटेज नहीं मिला विश्व में, बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म हुआ तो वो हाइपोथेसिस बन के रह गया। जैसे आपके दिमाग की उपज थी, आप ही के दिमाग में रह गई। कुछ लोगों ने इसको आगे बढ़ाने की कोशिश किया, लेकिन इनको इसलिए याद किया जाता है एफ बी टेलर को, क्योंकि ड्रिफ्ट की दुनिया में, यानी महाद्वीप, महाद्वीप जो प्रवाहित हो रहे हैं, इसकी दुनिया में इनका एक बहुत सराहनीय कदम था। और यही कदम आगे जाके सत्य भी होता है, क्योंकि अल्फ्रेड वैगनर की थियरी, जिसको कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी कहते हैं, उसको विश्व में मान्यता मिली हुई है। और अगर वो मान्यता नहीं मिलती तो आज से जो कहा जाता है, पहले कहा जाता है प्लेट टेक्टोनिक थियरी जो सबसे रेलिवेंट थियरी है, सबसे अच्छी थियरी मानी जाती है, उसका भी विकास नहीं हो पाता। तो इन लोगों का कार्य इसलिए सराहनीय है ताकि इन्हीं लोगों की बेस पे, इनके बेस पे प्लेट टेक्टोनिक की की नींव भी रखी जा रही थी, याद रखिएगा। तो प्लेट टेक्टोनिक के नींव के पीछे इनका कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हाइपोथेसिस कहिए एफ बी टेलर का, या अल्फ्रेड वैगनर का कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी कीजिए, वो बहुत महत्व रखता है। संक्षेप में कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी की आज मैं हाइपोथेसिस की, थियरी नहीं, थियरी वैगनर का होता है, हाइपोथेसिस किसका होता है, टेलर का, क्योंकि इनको बहुत ज्यादा सराहनीय सराहना नहीं मिला था, क्रिटिसिज्म बहुत ज्यादा हुआ था शुरुआती दौर में। समझ गए? हाँ। तो अब अगर मैं इसकी बात कर रहा हूं तो इसको जरा समझिए कि क्या मैं बात कर रहा हूं। तो सबसे पहले समझिए एफ बी टेलर, ये एफ बी टेलर थे, इन्होंने कब दिया था? तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि ये जितनी भी थियरियां हमने आपको कही, जैसे 1875 में टेट्राहेड्रल हाइपोथेसिस जो संकुचन या कॉन्ट्रैक्शन पे आधारित था, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हाइपोथेसिस 1908 में आई थी, याद रखिएगा, और 1909 में ये प्रकाशित हुई थी, याद रखिएगा, 1909-10 तक प्रकाशित हुई थी। तो यही मैं अभी समझाने आपको जा रहा हूं। तो सबसे पहला प्रयास था। अब कोई मुझे ये बताएगा, अभी मैंने कुछ बताया था कि प्रवाह की दुनिया में सबसे पहला कदम 1858 में किसका था? जल्दी मुझे टाइप करके बताइए कि प्रवाह में या ड्रिफ्ट, जो कॉन्टिनेंट ड्रिफ्ट कर रहा है, एक जगह पे नहीं है या अपने जगह से अस्थिर हो रहा है, तो उसमें सबसे पहला जो प्रयास किया गया वो किसके द्वारा किया गया था? जल्दी इसको बताइए मुझे। अभी मैंने आपको बताया है, चर्चा किया है, जल्दी से बताइएगा, ठीक है। तो अब अगर मैं आपसे कहूं कि ये जो थियरी है कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हाइपोथेसिस, वो एफ बी टेलर के द्वारा दिया गया था। कब दिया गया था? तो 1908 में दिया गया, 1909 और 10 में ये प्रकाशित हुआ था, याद रखिएगा। अब इनका कहना क्या था, तो सबसे समझिए, यहां से सियाल और सीमा का कॉन्सेप्ट डेवलप्ड होता है।
और सियाल और सीमा का कॉन्सेप्ट डेवलप्ड तो होता है, लेकिन आपको ये कहना चाहिए कि सर ये बताइए कि आखिर इनको क्या आ पड़ी थी कि इन्होंने ये थियरी दे दिया। क्या ऐसी अनसुलझी बातें थी इनके दिमाग में जिसके कारण ये जिज्ञासु जिज्ञासा इनके दिमाग में पैदा हुई और फिर जाके ये थियरी जाके लिख दिए? आपको तो ये कहना चाहिए ना कि सर ये एफ बी टेलर क्या पागल थे जो प्रवाह संबंधित सिद्धांत दे दिया, और वो भी 1909 में जब जब किसी ने इसकी बात ना करी। एंटोनियो स्नाइडर ने सबसे पहले कहा था इसके बारे में। Antonio Snider, Anthony you are the very serious student and Chandra Sipra you are also well done. अब अगर मैं आपसे कहूं एंटोनियो स्नाइडर 1858 में सबसे पहले अगर ये कह रहे थे कि प्रवाह हुआ है, तो इस बात को आगे बढ़ाने का काम कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हाइपोथेसिस में एफ बी टेलर कह रहे थे 1908 में। जरा समझिए इस चीज को, इनके दिमाग में क्या-क्या चीजें थी। तो इनके दिमाग में एक चीज तो ये थी कि ये जो पर्वत बने हैं, पर्वत का मतलब समझ रहे हैं ना, ये जो माउंटेन बने हैं या तो पृथ्वी में नॉर्थ साउथ एक्सटेंडेड है या फिर ईस्ट वेस्ट एक्सटेंडेड है। जैसे हिमालय को देख लीजिए, अगर मैं आपसे कहूं हिमालय, तो हिमालय क्या है, ईस्ट टू वेस्ट एक्सटेंडेड है 2400 किलोमीटर में। आप मैक्सिमम पर्वत को देखेंगे, एटलस को देख लीजिए, वो भी लगभग ईस्ट वेस्ट एक्सटेंडेड है। लेकिन एंडीज को देखिए, रॉकी माउंटेन को देखिए, नॉर्थ साउथ है, अपलेशियन को देखिए, नॉर्थ साउथ है, नॉर्थ साउथ एक्सटेंडेड है। उसके बाद आप बहुत सारे पर्वतों को जब देखेंगे, जैसे यूराल को देखेंगे, नॉर्थ साउथ एक्सटेंडेड है। इसी तरह से मैक्सिमम जो छोटे बड़े पर्वत हैं, इन सबको देखिए, या तो ईस्ट वेस्ट है या नॉर्थ साउथ है। समझ गए? तो इनके दिमाग में था कि आखिर ये कॉन्टिनेंट्स में इस तरह का माउंटेन वो भी मार्जिन पे क्यों बना है, जो नॉर्थ साउथ एक्सटेंडेड है वो मार्जिन पे डेवलप हो गया, ऐसा क्यों? तो इन्होंने कहा कि नहीं, लगता है continental drift hypothesis, continental drift हुआ है, और कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट होने के का कारण भी था, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट होने का कारण भी था। अगर वो बता रहे थे कि इसके पीछे कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट है अल्फ्रेड वैगनर, हम्म, तो उनके पीछे एक मकसद था। उनका कहना था कि विश्व में कुछ ऐसे जगह हैं जहां पे कोयला पाया जाता है और वो कोयले का जगह नहीं है। उसमें एक टेलर भी थे और टेलर कहते थे कि भाई ये कोयला यहाँ जर्मनी में कैसे बन गया, यहाँ तो टेम्परेट फॉरेस्ट भी नहीं होगा, यहाँ कोयला कैसे बन गया, ट्रॉपिकल रीजन में होना चाहिए। जैसे ये बात समझ में आती है कि अगर मैं आपसे कहूं कि दामोदर घाटी इंडिया में है और वहां पे कोयला है तो समझ में आती है ट्रॉपिकल रीजन में है, फॉरेस्ट वैसे है, बन गया होगा। लेकिन जर्मनी में यूएसए में, साइबेरिया रीजन में ये कोयला कहां से भाई, यहां तो फॉरेस्ट भी नहीं है, कोयला कैसे आ जाएगा? तो ये लोग ये सिद्ध करना चाह रहे थे कि आखिर महाद्वीप विस्थापित हुए हैं। पहले ये ट्रॉपिकल रीजन में थे, यानी विषुवत रेखा के आसपास रहे होंगे या ट्रॉपिक्स के पहले रहे होंगे, बाद में शिफ्ट हो गए। तो एक चीज तो ये समझिए। बाद में अब जैसे जैसे थियरी आगे बढ़ेगी अल्फ्रेड वैगनर को हम समझाएंगे और अल्फ्रेड वैगनर में बहुत सारी चीजों की को एक्सप्लेन करेंगे ताकि आपका जो लेवल है और ज्यादा राइज हो जाए। तो इनका कहना सबसे पहले क्या था, इन इन्होंने कहा क्या कि जो स्थल खंड है ये दो रूपों में था। इनका कहना था कि पृथ्वी जब बन रही थी तो जब ये कॉन्ट्रैक्शन हुआ तो ये दो भागों में टूट गया। कॉन्ट्रैक्शंस का मतलब था कि अगर मान लीजिए कि कोई स्थल पार्ट है और उसमें धीरे धीरे कूलिंग प्रोसेस होगा तो उसमें दरार आ जाएगी और दरार के कारण क्या होगा, कुछ पार्ट्स वहां से अलग हो जाएगा, दरार में गैप आ जाएगा। तो अगर मैं आपसे कहूं कि कूलिंग प्रोसेस के कारण दो खंड बन गए, दो खंड बने का मतलब था कि कॉन्टिनेंट्स दो पार्टों में बटा हुआ था। एक जिसको हमने लॉरेंसिया नाम दिया, याद रखिएगा, एक लॉरेंसिया नाम दिया जो क्या था, उत्तरी गोलार्ध में था, याद रखिएगा, उत्तरी गोलार्ध का मतलब नॉर्थ हेमिस्फीयर में था, याद रखिएगा। ये तो सबसे पहले जो कॉन्टिनेंट थे दो पार्ट में थे, एक लॉरेंसिया था और एक गोंडवाना लैंड था, याद रखिएगा, जिसको गोंडवाना लैंड कहते थे। ये एफ बी टेलर की बात कर रहे हैं हम, गोंडवाना लैंड। तो ये जो है याद रखिएगा, लॉरेंसिया और गोंडवाना लैंड। एफ बी टेलर कहते हैं कि दो ही भूखंड हुआ करता था। वर्तमान में सात कॉन्टिनेंट्स हैं, पहले दो ही हुए करते थे, पहले एक था लॉरेंसिया और दूसरा था गोंडवाना लैंड। इस चीज को समझिए, एक नॉर्थ हेमिस्फीयर में था, एक साउथ हेमिस्फीयर में था। लेकिन ये जो दो भूखंड थे, याद रखिएगा, जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि ये अगर भूखंड थे जैसे लॉरेंसिया, तो इसको मैं अगर नाम दे दूं, अगर ये कॉन्टिनेंट्स है तो इसको हम लॉरेंसिया कह सकते हैं, लॉरेंसिया। दो ही भूखंड थे, लॉरेंसिया, और अगर दूसरे भूखंड को मैं नाम दूं तो इसको मैं गोंडवाना लैंड कह सकता हूं, गोंडवाना लैंड। दो भूखंड थे, एक उत्तरी गोलार्ध में, एक दक्षिणी गोलार्ध में। लेकिन जो जो भूखंड थे, महाद्वीप थे, जो कॉन्टिनेंट थे, ये क्या थे? कॉन्टिनेंट्स यानी महाद्वीप थे। ये एक सियाल का बना हुआ था। सियाल का मतलब सिलिका एल्युमिनियम। ये लोग कहते थे कि ये बना हुआ किस चीज का? सिलिका का मतलब बहुत काल से, प्राचीन काल से रेत, बालू या फिर आ, मिट्टी के छोटे कण को हम सिलिका कहते हैं। सियाल और एल्युमिनियम, सिलिका और एल्युमिनियम का बना हुआ था। लेकिन इनका कहना था कि जो महाद्वीप है, ये महासागर जो सीमा कहते थे वो उसको, सीमा जो ओशियन है उसके ऊपर फिसल रहा है। याद रखिएगा, इनका कहना था कि सियाल जो है, कॉन्टिनेंट्स जो हैं, वो समुद्र के ऊपर फिसल रहे हैं। अब आप कहेंगे सर पानी के ऊपर ऐसा तो होता नहीं है, तो पागल थे क्या? तो नहीं, पानी तो वहां ना जहां पे चिपचिपा सतह नहीं है। जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि ये धरती जहां समुद्र की धरती से लग रही है वहां पे चिपचिपी सतह है, यानी ये जो है विस्कस है, याद रखिएगा। और जहां विस्कस नहीं है वो बाहर आ गया है, this is the water, water वाला पार्ट है, यानी समुद्र की धरती के ऊपर ये जो कॉन्टिनेंट है वो फिसल रहा है, फिसल रहा है। और फिसलने का कारण क्या था? तो ये तो समझ गए, टेलर ने दो तरह, दो महाद्वीप की चर्चा की, एक लॉरेंसिया और एक गोंडवाना लैंड, एक नॉर्थ में था एक साउथ में था। और इनका कहना था कि दोनों कहां शिफ्ट हो रहे हैं, तो याद रखिएगा इनका कहना था कि लॉरेंसिया और गोंडवाना लैंड दोनों किधर शिफ्ट हो रहे हैं, तो इक्वेटर की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, यानी लॉरेंसिया भी इक्वेटर की तरफ शिफ्ट हो रहा है, याद रखिएगा लॉरेंसिया भी इक्वेटर की तरफ शिफ्ट, जो तिरछा शिफ्ट हो रहा है, इस तरह से शिफ्ट हो रहा है, इस तरह से, याद रखिएगा ये इस तरफ से आ रहा है, जैसे लॉरेंसिया भी इक्वेटर की तरफ आ रहा है, ये साउथ की तरफ, और गोंडवाना लैंड भी इक्वेटर की तरफ आ रहा है, नॉर्थ की तरफ। अब आप कहेंगे कि क्यों, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण क्या है, दोनों इक्वेटर की तरफ क्यों आ रहा है? इनका कहना था, तो इनका कहना था कि भाई इक्वेटर की तरफ अगर आ रहा है, इसके पीछे अगर फोर्स लग रहा है तो वो टाइडल फोर्स है। टाइडल फोर्स का मतलब क्या था? तो टाइडल फोर्स किसके द्वारा आता है? मून के कारण, याद रखिएगा। मून का जन्म सबसे पहले याद रखिएगा, अगर कोई आपसे क्वेश्चंस पूछे कि मून का जन्म कब हुआ है, तो याद रखिएगा क्रिटेशियस पीरियड में। क्रिटेशियस पीरियड ये एक जियोलॉजिकल टाइम स्केल है वर्तमान में, ये फिलहाल आप इसको जान लीजिए, बाद में मैं पूरा एक जियोलॉजिकल टाइम स्केल्स पे आपके लिए एक अलग से पीरियड का, जितने भी पीरियड हैं जियोलॉजिकल टाइम स्केल, उसके लिए अलग से एक आ, मैं आ, क्लास ले लूंगा। तो इनका कहना था कि चंद्रमा का जन्म हुआ था क्रिटेशियस पीरियड में, यानी पृथ्वी से अलग हो गया कुछ पार्ट और चंद्रमा का रूप हो गया। लेकिन इनका कहना था कि जब चंद्रमा का निर्माण रहा हुआ होगा तो उस समय चंद्रमा पृथ्वी के बहुत करीब था, और पृथ्वी के करीब होने के कारण ज्वारीय शक्ति बहुत थी, यानी टाइडल फोर्स बहुत था। टाइड्स का क्या मतलब होता है? टाइड्स का मतलब होता है कि अगर ये मून है तो टाइड्स का इफेक्ट होगा, क्या, क्या मतलब है कि वाटर वाले पार्ट्स को क्या करेगा, ये खींचेगा अपनी तरफ। और अगर पृथ्वी अपने एक्सिस पे घूम रही है तो इसका मतलब ये बहुत जोर जोर से घूमेगी। अगर कोई पिंड, जैसे सपोज कीजिए, अगर मैं आपसे क्वेश्चन करूं कि जो प्लैनेट सन के करीब होता है उसका रोटेशनल स्पीड और रिवोल्यूशन स्पीड ज्यादा होता है या कम होता है, तो आप कहेंगे ज्यादा होता है। तो जैसे जैसे कोई प्लैनेट सन के करीब आता है या सन के पास हो, या कोई भी पिंड अगर सन के पास होगा या पिंड पास होगा, तो उस समय जो इफेक्ट होगा रिवोल्यूशंस का वो ज्यादा होगा पिंड का।
रोटेशन का ज्यादा होगा, तो जिसके कारण टाइडल इफेक्ट बहुत ज्यादा था। और टाइडल इफेक्ट अगर ज्यादा था इसका मतलब खिंचाव था वाटर में, और खिंचाव था वाटर में इसका मतलब था कि ये सब जो नॉर्थ पोल एरिया में हुआ करते थे, जो लॉरेंसिया पार्ट और साउथ पोल एरिया में जो गोंडवाना है, वो इक्वेटर की तरफ सिमट रहे थे। ऐसे समझिए कि अगर टाइड्स ऐसे खींचा जाएगा तो ये वाला पार्ट्स पे फोर्स लगेगा कैसे, इक्वेटर की तरफ। तो लॉरेंसिया किधर सिमट रहा था? लॉरेंसिया या गोंडवाना लैंड ये इक्वेटर की तरफ आ रहे थे। याद रखिएगा इसमें कोई सच्चाई नहीं है, लेकिन इनकी बातों को इसलिए वेटेज दिया गया क्योंकि इन्होंने शुरू में 1908, 1909, 1910 में इस चीजों को बहुत बेहतर ढंग से प्रस्तुत करने का श्रेय दिया, जिसका क्रेज अल्फ्रेड वैगनर ले गए, क्योंकि इनको क्रिटिसाइज बहुत झेलना पड़ा। शुरू में अल्फ्रेड वैगनर को भी बहुत ज्यादा ज्यादा वो जर्मनी के थे और इनको बहुत ज्यादा झेलना पड़ा था, तो उनको भी झेलना शुरू में पड़ा, लेकिन बाद में लोगों ने कुछ साइंटिफिक रिसर्च जब करने शुरू किए तो उनकी सच्चाई बाहर आ गई और वो फेमस ज्यादा हो गए, ये फेमस उतना नहीं हो पाया। लेकिन इनने इन्होंने क्या किया, इन्होंने बहुत ज्यादा बीजारोपण इस चीजों को लेके किया है, याद रखिएगा। तो इसका मतलब ये समझ गए कि अगर टाइड्स खींचा जाएगा इसका मतलब लॉरेंसिया और गोंडवाना लैंड क्या होंगे, ये इक्वेटर के करीब आ जाएंगे। दूसरा उनका कहना था कि जो लॉरेंसिया और गोंडवाना लैंड का डेवलप जो जो डेवलपमेंट्स हुआ है वो किधर हुआ है, तो ये अगर शिफ्ट हुए हैं तो या तो ये इक्वेटर की तरफ हुए हैं या फिर किधर हुए हैं, वेस्ट में हुए हैं। और वेस्ट में क्यों हुए हैं? क्योंकि ये भी टाइडल फोर्स के कारण हुए हैं, क्योंकि पृथ्वी अगर घूमेगी वेस्ट टू ईस्ट तो ये सारे कॉन्टिनेंट्स टाइड्स इधर ईस्ट टू वेस्ट चलेगा तो वेस्ट की तरफ धक्का देगा, तो सारे कॉन्टिनेंट वेस्ट की तरफ शिफ्ट होंगे। अब ये कहना चाहते हैं कि मैं ये सब चीजें इसलिए बता रहा हूं ताकि पर्वतों के उत्पत्ति को समझा जा सके। अब जरा देखिए, मैंने आपको शुरू में कहा कि अल्फ्रेड सॉरी एफ बी टेलर महोदय ने अपनी क्यूरीज किस चीजों को लेकर शुरू की थी। उनका कहना था कि या तो पर्वत नॉर्थ टू साउथ एक्सटेंडेड है, जैसे रॉकी है, एंडीज है, और या तो पर्वत ईस्ट टू वेस्ट एक्सटेंडेड है। तो उन्होंने इस चीज को अच्छी तरह रखने की कोशिश की। कैसे? तो उनका कहना था कि अगर सियाल सीमा पे तैर रहा है, यानी सियाल अगर समुद्र की धरती पे तैर रहा है, तो हो सकता है कि यह तैरना स्मूथ नहीं हो। जैसे कभी-कभी होता है ना कि नाव को आप धक्का लगा रहे हैं पानी में, तो पानी अगर रहेगा तो बहुत अच्छा वो तैरेगा, लेकिन थोड़ा सा जमीन से अगर टच कर गया तो उसमें फ्रिक्शन आ जाएगा। तो उनका कहना था कि ये जो सियाल है सीमा पे अगर तैर रहा है तो जहां ये स्मूथ नहीं है, जहां घर्षण बहुत ज्यादा हो रहा है, वहां फोर्स लग रहा है और जो महाद्वीप का पार्ट है बेंड हो जा रहा है।
तो बेंड कहां पे होगा? तो किनारे वाले पार्ट्स पे ज्यादा होगा, क्योंकि बीच में इसका इफेक्ट बहुत कम होगा। हालांकि बीच में भी जैसे अपलेशियन बना है उसकी भी व्याख्या उन्होंने कर दी, क्योंकि ये भी नॉर्थ साउथ एक्सटेंडेड है। रॉकी एंडीज ये सब नॉर्थ साउथ साउथ एक्सटेंडेड है, यूराल ये नॉर्थ साउथ एक्सटेंडेड है। इसका मतलब अगर वेस्ट की तरफ अगर मूव कर रहा है तो नॉर्थ और साउथ एक्सटेंडेड हो जाएगा पर्वत, क्योंकि वो मूरा जो वलन पड़ेगा वो इस तरह से पड़ेगा कि नॉर्थ साउथ एक्सटेंशन हो जाएगा। अगर कोई कॉन्टिनेंट जैसे लॉरेंसिया है या फिर गोंडवाना लैंड है, अगर इक्वेटर की तरफ आ रहा है तो ये जो पर्वत जो वलन बनेगा वो ईस्ट वेस्ट एक्सटेंडेड हो जाएगा, जैसे हिमालय बन गया, जैसे एटलस पर्वत बन गया, जैसे आल्प्स पर्वत बन गया। तो ईस्ट वेस्ट एक्सटेंडेड जितने भी पर्वत हैं उनकी व्याख्या करने के लिए एफ बी टेलर ने यह काम किया। लेकिन जब याद रखिएगा ये दे रहे थे तो अल्फ्रेड वैगनर भी इनकी थियरी को सुन रहे थे और उन्होंने कहा कि नहीं, ये ये थियरी हो सकता है आगे बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने इतना प्रमाण जुटाया। देखिए दो चीज मैं बता रहा हूं, अल्फ्रेड वैगनर और एफ बी टेलर दोनों ही एक ही चीज पे बात कर रहे थे, लेकिन इनकी थियरी जो एफ बी टेलर की थियरी बहुत पीछे रह गई। क्यों? और अल्फ्रेड वैगनर जो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी दे रहे थे वो बहुत आगे बढ़ गया। उसका मुख्य कारण था कि अल्फ्रेड वैगनर ने इतने प्रमाण जुटा लिए, इतना एविडेंस लोगों के सामने पेश कर दिया, देखो ये देखो कोयला यहां पाया जाता है, देखो ये जीव पहले यहां रहता था, इसके अवशेष यहां मिले हैं, देखो ये पर्वत का एक्सिस मिला दोगे तो ये एक ही युग के पर्वत है। ये सारे चीजों को जब अल्फ्रेड वैगनर ने प्रवाह में पूरा दिखाने की कोशिश की तो दुनिया इन पे रिलाई करना शुरू किया गया। तो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी के बाद जो मैं आपको बताऊंगा अल्फ्रेड वैगनर की थियरी है, क्योंकि इनके ड्रिफ्ट हाइपोथेसिस बनके रह गए और उनके थियरी बनके रह गए, और थियरी में ज्यादा वेटेज होता है, विश्व ज्यादा सुनती है। और याद रखिएगा अल्फ्रेड वैगनर का कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी बाद में जाके प्लेट टेक्टोनिक थियरी का अंश भी बना, यानी प्लेट टेक्टोनिक थियरी में भी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी की चर्चा की गई, क्योंकि अगर ये प्रवाह संबंधी व्याख्या इतना प्रवाह नहीं जुटाते तो शायद हो सकता है कि कि जो आर्थर होम्स थे कॉन्टिनेंट्स के प्रवाह को बेहतर एक्सप्लेन नहीं करते, क्योंकि इनका क्रिटिसिज्म इसी बात को लेकर हो रहा था कि आखिर इतना फोर्स नहीं हो सकता टाइड्स में कि कॉन्टिनेंट को शिफ्ट कर दे ईस्ट टू वेस्ट या फिर नॉर्थ टू साउथ। तो टाइड्स में इतनी शक्ति कहां से आएगी? तो इसकी व्याख्या जब होम्स कहते हैं अपने कन्वेंशनल करंट थियरी में, तो विश्व में सबसे ज्यादा मान्यता प्राप्त उनको हो जाती है, याद रखिएगा। तो जैसे जैसे सिस्टमेटिक आगे डेवलपमेंट होता चला गया, वैसे वैसे साइंटिफिक रिवोल्यूशन आ गया। Plate tectonic theory last last तक आते आते आज भी सबसे ज्यादा रिलेवेंट बनी हुई है और उसका कोई भी काट नहीं है। तो अभी तक की व्याख्या जो थी वो बहुत ज्यादा एग्जामिनेशंस आपसे नहीं पूछता है, लेकिन मैं एक्सप्लेन इसलिए कर, कर रहा हूं ताकि आपका कॉन्सेप्ट डेवलप्ड हो और आपको पता चल जाए कि Savindra Singh में क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है, याद रखिएगा। तो ये सारी चीजें हैं कि मैं आपको बताता इसलिए चलता हूं कि आपका डेविएशन लेवल थोड़ा सा कम रहे और आप Savindra Singh को पढ़ें तो आगे भी पढ़ते रहे।
कल मैं इसी टॉपिक को फिर से आगे बढ़ाऊंगा और दो क्लास और लगेगा इसको, क्योंकि ये जो कॉन्टिनेंट्स एंड ओशियंस का डेवलपमेंट्स हुआ है ये सिर्फ और सिर्फ ऐसे नहीं पढ़ना है कि सरसरी निगाहों से पढ़ना, क्योंकि एक दो थियरी बराबर पूछी जाती है। जैसे कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थियरी वैगनर की पूछी जाती है, कई बार पूछी गई है। उसके बाद सी फ्लोर स्प्रेडिंग, सागर नित्तल प्रसरण सिद्धांत कई बार पूछा गया है। प्लेट टेक्टोनिक थियरी, ये तीन थियरी को मैं विस्तार से बताऊंगा, वो भी दो दिन में बताऊंगा, ताकि आपका कॉन्सेप्ट पूरी तरह से क्लियर हो जाए। तो आज की सभा यही समाप्त होती है और नेक्स्ट क्लास में हम फिर आपसे मुलाकात करेंगे। मुझे आशा है कि आप लोगों ने बहुत अच्छा समझ बनाया होगा आधी चैप्टर तक, और इस समझ को अगर बेहतर आप समझ रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा कि सर आपने बहुत अच्छा बताया है, या मेरी समझ डेवलप्ड हो रही है, मैं इसको लिख भी पा रही हूं और इंटरेस्ट भी डेवलप्ड हो रहा है। तो जो लोग भी अगर मुझे मेरे साथ इस तरह का इंटरेक्शन बनाते हैं वो, वो हमारे दिल में एक छाप छोड़ जाते हैं। और दूसरा कि उस टीचर्स, उस स्टूडेंट्स के लिए एक टीचर्स के प्रति ऐसा भाव क्रिएट होता है जिससे वो समझता है कि ये स्टूडेंट्स मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि मेरी बातों को बहुत अच्छी सीरियसनेस के साथ सुनता भी है और अपने लाइफ को भी समझता है, मैच्योरिटी के साथ आगे बढ़ना चाहता है। तो थैंक यू वेरी मच आप सबों को। Thank you, have a nice day. Nitish Raj, Anthony, Siddharth Reddy, Khalid Hussain और नेहा भट्ट, चंद्रा सिप्रा, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।